नमस्कार, NCERT Guruji में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यह है class 6 science chapter 9 living organisms and their surroundings. Living का मतलब है जीवित, सजीव। ऑर्गेनिजम्स का मतलब है जीव जंतु। सो, वैसे जीव जंतु जो लिविंग हैं, जो जीवित जीव हैं, और सराउंडिंग्स का मतलब है उनका आसपास, उनका परिवेश, या ऐसा कहें पास पड़ोस। तो हम शुरू करते हैं इस चैप्टर को। Paheli and Boojho went on vacation to many places of interest. तो यहाँ पिक्चर में दिखाया गया है, यह है बूझो और यह है पहेली। तो ये दोनों बहुत सारी इंटरेस्टिंग जगहों पे घूमने गए, बहुत सारी दिलचस्प जगहों पे घूमने गए। One such trip took them to river Ganga in Rishikesh. ऐसा ही एक सफ़र उन्हें गंगा नदी तक ले गया जो कि ऋषिकेश में है। They climbed the mountains of Himalayas where it was very cold. वे हिमालय की पहाड़ों पर चढ़े जहाँ बहुत ठंड थी। They saw many kinds of trees on these mountains. इन पहाड़ों पर उन्होंने बहुत तरह के पेड़ देखे, जैसे कि ओक का पेड़, पाइन का पेड़, देवदार का पेड़। Very different from ones near their home on the plains. तो पहेली और बूझों का घर प्लेन्स में है। प्लेन्स का मतलब मैदानी इलाका। तो पहेली और बूझों का घर मैदानी इलाकों में है जहाँ पे कोई पहाड़ नहीं है। तो पहाड़ पे जाने के बाद, माउंटेन्स पे चढ़ने के बाद, ये जो पेड़ उन्होंने देखे वो मैदानी इलाकों में पाए जाने वाले पेड़ से बिल्कुल अलग थे। In yet another trip they travelled to Rajasthan and moved on camels through the hot desert. एक दूसरे सफ़र में वे राजस्थान गए जहाँ पे उन्होंने ऊँट की सवारी की, और आप जानते हैं कि राजस्थान हॉट डेजर्ट है, गर्म रेगिस्तान है। They collected different kinds of cactus plants from this trip. Finally they went on a trip to Puri and visited the sea beach. तो जब वे राजस्थान गए, डेजर्ट गए, तो उन्होंने बहुत तरह के कैक्टस प्लांट्स इकट्ठे किए और अंत में वे पुरी गए जहाँ की सी बीच है, समुद्री किनारा है। डॉटेड विथ कैसुरीना ट्रीज। तो सी बीच पे ये कैसुरीना के पेड़ हैं। While recollecting all the fun that they had on these trips, a thought struck them. जब वे इन सफ़र के आनंद को याद कर रहे थे तब एक विचार उनके मन में आया। All these places were so different from one another. ये सभी जगह एक दूसरे से काफ़ी अलग थे। Some were very cold, some were very hot. कुछ काफ़ी ठंडे थे और कुछ काफ़ी गर्म थे। जैसे कि वे हिमालय की पहाड़ियों पे गए, वहाँ काफ़ी ठंडा था, और वे राजस्थान गए जहाँ रेगिस्तान था, वहाँ काफ़ी गर्म था और सूखा भी था and dry. And some places so humid, जैसे कि वो समुद्र किनारे गए, सी बीच पे गए, वहाँ ह्यूमिड था। ह्यूमिड का मतलब नमी, मतलब वहाँ वातावरण में नमी थी। And yet all of them had many organisms of various kinds.
तो ऑर्गेनिजम्स को यहाँ हाईलाइट करके बताया है कि ऑर्गेनिजम्स का मतलब लिविंग क्रिएचर्स, जो जीवित क्रिएचर्स हैं, जो जीवित जीव हैं, वो आपके ऑर्गेनिजम्स। तो इन सभी जगह अलग-अलग प्रकार के ऑर्गेनिजम्स थे। They tried to think of a place on earth where there may not be any living creature. उन्होंने धरती पे एक ऐसे जगह के बारे में सोचने की कोशिश की जहाँ पे कोई भी ऑर्गेनिज्म नहीं हो, कोई भी लिविंग क्रिएचर नहीं हो। Boojho thought of places near his home. Boojho ने ऐसे जगह अपने घर के आसपास ढूंढे। Inside the house he tried cupboards. घर के अंदर बूझो ने अपनी अलमारी में ढूंढा कि यहाँ कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म है क्या। He had thought that there may not be any living organisms here. उसने सोचा था कि यहाँ कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म, कोई भी जीव नहीं होगा। But he found one tiny spider in the cupboard. लेकिन उसे अलमारी में एक छोटी मकड़ी मिली। तो उसने ये जो सोचा था कि उसे अलमारी में कोई भी जीवित जीव नहीं मिलेगा, लेकिन उसे एक मकड़ी मिली। तो ऐसा नहीं है कि अलमारी में कोई जीव नहीं था, अलमारी में एक जीव था। Outside the home too, there did not seem to be any place he could think of that did not have living creatures. घर के बाहर भी वो किसी ऐसे जगह के बारे में नहीं सोच सका जहां कोई लिविंग क्रिएचर, कोई जीवित जीव ना हो। Of some kind or the other, किसी न किसी तरह का जीवित प्राणी, जीवित जीव उसे घर में या घर के आसपास जरूर ही देखने को मिला। Paheli started thinking and reading about far away places. Boojho ने अपने घर के अंदर और अपने घर के आसपास की जगहों में लिविंग ऑर्गेनिजम्स को ढूंढा। वहीं पहेली अपने घर से बहुत दूर के बारे में सोच रही है कि वहाँ लिविंग ऑर्गेनिज्म होगा या नहीं होगा। तो ऐसा करने के लिए वो किताबें पढ़ रही है और उनके घर से दूर वाले जगहों के बारे में इंफॉर्मेशन इकट्ठा कर रही है कि वहाँ लिविंग ऑर्गेनिजम्स होते हैं कि नहीं होते हैं। She read that people have even found tiny living organisms in opening of volcanoes. Volcano का मतलब ज्वालामुखी, और ज्वालामुखी का जो सबसे ऊपरी हिस्सा होता है जहाँ से लावा निकलता है, वहाँ भी लोगों को लिविंग ऑर्गेनिजम्स मिले हैं, जीवित प्राणी, जीवित जीव मिले हैं। 9.1 Organisms and the surroundings where they live. जीव और उनका आसपास जहाँ वो रहते हैं। Another thought that occurred to Paheli and Boojho was about the kind of living organisms that were present in different locations that they had visited. एक और विचार जो पहेली और बूझो की दिमाग में आया वो ये कि किस तरह के Living Organisms, कितने तरह के Living Organisms अलग-अलग लोकेशंस पे, अलग-अलग जगहों पे प्रेजेंट थे जहाँ-जहाँ वो गए। The deserts had camels, the mountains had goats and yak. रेगिस्तान में उन्हें ऊँट मिले, माउंटेन्स पे, पहाड़ों पे उन्हें बकरियाँ मिली, उन्हें याक मिले। Puri had some other creatures. Puri जहाँ समंदर का किनारा था, सी बीच था, वहाँ उन्हें क्रैब्स मिले। And such a variety of fish being caught by the fisherman at the sea. और समुद्र किनारे जो मछुआरे थे वे अलग-अलग तरह की मछली भी पकड़ रहे थे, तो वहाँ मछलियाँ भी थी। And then there did seem to be some creatures like ants that were present in all these different locations. और इसके बाद कुछ ऐसे भी क्रिएचर्स हैं, कुछ ऐसे भी जीव हैं जो कि लगभग हर जगह प्रेजेंट थे, हर जगह उपस्थित थे। तो ऐसे जीव जैसे कि चींटियाँ, एंट्स, उन्हें पहाड़ों पर भी मिले, समुद्र के किनारे भी मिले और रेगिस्तान में भी मिले। The kind of plants found in each of these regions were so different from the plants of other regions. अलग-अलग रीजन्स में, अलग-अलग क्षेत्र में जो उन्हें पौधे मिले, जो प्लांट्स मिले, वो बिल्कुल अलग थे एक दूसरे से। What about the surroundings in these different regions, were they same? अलग-अलग रीजन्स का सराउंडिंग जो आसपास है, क्या वो डिफरेंट था या फिर वो एक जैसे थे? तो अलग-अलग रीजन्स का सराउंडिंग अलग-अलग होगा। जैसे कि रेगिस्तान में काफ़ी गर्मी थी, पहाड़ों पे ठंडी थी और समुद्र किनारे नमी थी, ह्यूमिडिटी थी। Activity 1, let us start with a forest. Think of all the plants, animals and objects that can be found there. आप एक जंगल के बारे में सोचें और ये सोचें कि जंगल में कितने तरह के पेड़, कितने तरह के जानवर और कितने तरह की चीज़ें वहाँ मिल सकती हैं। List them in column 1 of table 9.1। तो टेबल 9.1 आपको यहाँ दिखेगा नीचे। तो इसमें आपको जंगल में मिलने वाले सारे तरह के ऑब्जेक्ट्स, सारे तरह के प्लांट्स, सारे तरह के एनिमल्स को लिस्ट डाउन करना है, लिखना है। List things, animals and plants found in other regions that are also shown in table. और जंगल के अलावे और भी रीजन्स यहाँ पे लिखे हुए हैं, जैसे कि माउंटेन्स में आपको किस तरह के, अ, एनिमल्स मिलेंगे, किस तरह के प्लांट्स मिलेंगे, किस तरह के ऑब्जेक्ट्स मिलेंगे, इन चीज़ों को आप इस वाले कॉलम में लिखेंगे। डेजर्ट में मिलने वाली सिमिलर चीज़ें, सी बीच पे समुद्र में मिलने वाली सिमिलर चीज़ें, और कोई और जगह जो आप सोच सकते हैं वहाँ मिलने वाली चीज़ों को आप इस टेबल में लिस्ट डाउन करेंगे।
You can collect the examples scattered through this chapter to fill table 9.1. आप इस चैप्टर को पूरा पढ़ेंगे तो आपको ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स मिलेंगे जो कि आपको अपना टेबल 9.1 भरने में हेल्प करेंगे। Discuss also with your friends, parents and teachers to find more examples to fill the table. आप अपने दोस्तों से, अपने पेरेंट्स से, अपने माता-पिता से, अपने टीचर्स से इसके बारे में डिस्कस कर सकते हैं और अपने टेबल 9.1 को भर सकते हैं, फिल कर सकते हैं। You can also consult many interesting books in libraries that talk of animals, plants and minerals of different regions. आप अपनी लाइब्रेरी में कुछ इंटरेस्टिंग किताबें भी देख सकते हैं जो एनिमल्स, प्लांट्स और मिनरल्स के बारे में बात करते हैं। Try and include many plants, animals and objects, big and small, in each of the columns in the table. आप कोशिश करें बहुत सारे प्लांट्स, एनिमल्स और ऑब्जेक्ट्स को आप इंक्लूड करें अपने टेबल में, जो कि छोटे भी हों, बड़े भी हों, और आप एक अच्छा मिक्स रखें इसका। What kind of objects will we find that may not be animals और प्लांट्स? जानवर और पेड़ को छोड़ के हमें किस तरह के ऑब्जेक्ट्स मिल सकते हैं? जैसे कि हमें पत्थर मिल सकता है, हमें मिनरल्स मिल सकते हैं, हमें और भी अलग-अलग तरह की चीज़ें मिल सकती हैं। समुद्र में हमें कोरल्स मिल सकते हैं। तो डिफरेंट डिफरेंट जगह पे हमें डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें मिलेंगी, प्लांट्स और एनिमल्स को छोड़ के भी। Perhaps part of plants like dead leaves और part of animals like bones. तो अगर आप जंगल की बात करें तो आपको जंगल में पेड़ और जानवरों के अलावे पेड़ के सूखे पत्ते मिलेंगे जो कि नीचे बिखरे होंगे, और कुछ जानवर जो मर गए हों उनकी हड्डियाँ मिलेंगी। We may also find different kind of soils and pebbles. हमें अलग-अलग जगह पे अलग-अलग तरह की मिट्टी मिलेगी और अलग-अलग तरह के पत्थर मिलेंगे। Water in the oceans may have salts dissolved in it as discussed in chapter 5। तो समुद्र के पानी में आपको नमक मिलेगा जो कि समुद्री पानी में घुला हुआ होता है। There could be many more objects. तो इसी तरह से और भी बहुत सारे ऑब्जेक्ट्स होंगे जो कि आप इस अपने टेबल 9.1 में लिस्ट डाउन कर सकते हैं। As we go through the chapter, keep adding more examples to table 9.1. तो जैसे जैसे हम इस चैप्टर में आगे बढ़ेंगे आप टेबल 9.1 में और भी चीज़ें ऐड करते जाना। We will discuss the table as we travel through many more interesting places. हम और भी काफ़ी दिलचस्प जगहों पे जाएंगे इस अपने चैप्टर में, तो हम इस टेबल के बारे में डिस्कस करेंगे। 9.2 habitat and adaptation. Habitat का मतलब है वास या आवास, या आप घर समझें, निवास स्थान।
और adaptation का मतलब है अनुकूलन या अनुकूल या फिर अनुरूप। तो हम यहाँ प्लांट्स और एनिमल्स के habitat और उनके adaptation के बारे में बात करेंगे कि प्लांट्स और एनिमल्स को कैसा वातावरण, कैसा habitat, कैसा निवास स्थान सूट करता है, कैसा habitat उनके अनुकूल है। तो इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे सेक्शन 9.2 में। What do you find from plants and animals listed in activity 1? तो एक्टिविटी 1 में जो भी प्लांट्स और एनिमल्स हमने लिस्ट डाउन किए उसमें आपने क्या पाया? Did you find a large variety in them? क्या आपको उसमें ज़्यादा वैरायटी मिली, ज़्यादा विविधता मिली, ज़्यादा डिफरेंस मिला? Look at what you have entered in the column for desert and the column for the sea in table 9.1. तो डेजर्ट वाले कॉलम में और सी वाले कॉलम में आपने जो लिस्ट किया है आप उसे एक बार देखें। तो ये है आपका डेजर्ट वाला कॉलम और ये सी वाला कॉलम। तो इसमें आपने जो भी लिस्ट किया होगा वो कम्प्लीटली डिफरेंट होगा। Did you list very different kind of organisms in these two columns? क्या आपने इन दो कॉलम्स में बहुत ही अलग तरह की चीज़ें लिस्ट डाउन करी हुई हैं? What are the surroundings like in these two regions? इन दो रीजन्स में, सी वाले रीजन में और डेजर्ट वाले रीजन में, क्या इनका सराउंडिंग, इनका आसपास बिल्कुल ही डिफरेंट है? तो हाँ, डिफरेंट है, क्योंकि जो डेजर्ट है वो पूरी तरह ड्राई है और हॉट है। वहीं जो सी है वहाँ पानी ही पानी है और जो क्लाइमेट है वो भी ह्यूमिड है। In the sea plants and animals are surrounded by saline water. तो समुद्र के किनारे या समुद्र में जो पेड़ और जो एनिमल्स हैं, जो जानवर हैं, वो खारे पानी से, सैलिन वाटर से घिरे रहते हैं, सॉल्टी वाटर से घिरे रहते हैं। Most of them use the air dissolved in water. तो समुद्री जो जीव हैं, जो समुद्र की मछलियां हैं, वो पानी में घुले हुए एयर को, ऑक्सीजन को इस्तेमाल करते हैं सांस लेने के लिए। There is very little water available in the desert. वहीं अगर आप डेजर्ट की बात करें, रेगिस्तान की बात करें, तो पानी का वहाँ नामो निशान नहीं होता, पानी अवेलेबल नहीं होता। It is very hot in the day time and very cold at night in the desert. रेगिस्तान में दिन के वक्त काफ़ी गर्मी होती है और रात के वक्त काफ़ी ठंडी होती है। The animals and plants of desert live on the desert soil and breathe air from surroundings. तो जो रेगिस्तान के जीव हैं या फिर पेड़ पौधे हैं वो रेगिस्तान की मिट्टी पर ही रहते हैं और हवा में सांस लेते हैं। They breathe in the air from surroundings. The sea and the desert are very different surroundings and we find very different kind of plants and animals in these two regions, isn't it? तो हम सी में और डेजर्ट में अलग-अलग तरह के प्लांट्स, अलग-अलग तरह के एनिमल्स पाते हैं जो कि एक दूसरे से काफ़ी डिफरेंट हैं। Let us look at two very different kind of organisms from desert and the sea. तो आइए दो बिल्कुल ही अलग एनिमल्स को कंपेयर करते हैं, एक जो डेजर्ट से होगा और एक जो सी से है।
एक जो रेगिस्तान से है और एक जो समंदर से है। A camel and a fish, एक ऊँट और एक मछली, इन दोनों में हम कंपेयर करेंगे। The body structure of a camel helps it to survive in desert conditions. तो एक ऊँट का जो शरीर का ढांचा है, जो स्ट्रक्चर है, वो उसको डेजर्ट में सर्वाइव करने में, जीवित रहने में मदद करता है। Camels have long legs which help to keep their bodies away from heat of the sand. तो ऊँट के जो पैर होते हैं वो काफ़ी लंबे होते हैं, इससे जो रेगिस्तान की गर्मी है, बालू जब गर्म होता है तो उससे ज़मीन से गर्मी निकलती है। कैमल्स की जो बॉडी है वो काफ़ी ऊंचाई पे रहती है उनके लंबे पैरों के कारण, तो उन्हें गर्मी थोड़ी कम लगती है। तो उनका बॉडी स्ट्रक्चर ऐसा है कि वो सर्वाइव कर पाते हैं। They excrete small amount of urine, their dung is dry and they do not sweat. तो ऊँट जो होते हैं वो बहुत कम पेशाब करते हैं, उनका जो डंग होता है, उनका जो गोबर होता है वो सूखा होता है एंड ऊँटों को पसीना नहीं आता। Since camels lose very little water from their bodies, they can live for many days without water. अब चूँकि रेगिस्तान में पानी अवेलेबल नहीं है, उपलब्ध नहीं है, और ऊँट अपने शरीर से काफ़ी कम पानी लूज़ करते हैं, काफ़ी कम पानी बाहर निकालते हैं, इसीलिए वो बिना पानी के बहुत दिनों तक रह पाते हैं, बहुत दिनों तक जी सकते हैं। Let us look at different kind of fish. आइए कुछ अलग-अलग तरह के फिश को देखें, चूँकि हम कंपेयर कर रहे हैं कैमल में और फिश में। Some of these are shown in figure 9.3। तो 9.3 यहाँ नीचे है, तो यहाँ कुछ फिश को दिखाया गया है और बगल में यहाँ कैमल्स हैं। आप देख सकते हैं इनके लंबे पैरों को, जो कि इनके शरीर को इस बालू से, जो कि गर्म है, ऊपर रखता है, ऊंचा रखता है, ताकि इन्हें गर्मी कम लगे। There are so many kinds of fish, but do you see that they all have something common about their shape? नीचे जो हमने फिगर देखा उसमें अलग-अलग तरह के फिश थे, लेकिन उनमें एक चीज़ कॉमन थी, उनके शरीर के बनावट के बारे में, उनके शरीर के ढांचे के बारे में, शेप के बारे में। All the ones shown here have the streamlined shape that was discussed in chapter 8. Chapter 8 में हमने स्ट्रीमलाइंड शेप के बारे में पढ़ा है कि कैसे वो शेप हमें आसानी से आगे बढ़ने में मदद करता है, चाहे वो एक कार का शेप हो, चाहे वो एरोप्लेन का शेप हो, चाहे वो एक मछली का शेप हो, जिसकी मदद से वो पानी में आसानी से तैर सकती है। तो यही वो स्ट्रीमलाइंड शेप है। This shape helps them move inside water, और ये स्ट्रीमलाइंड शेप मछली को हेल्प करता है पानी में मूव करने में। Fishes have slippery scales on their body. मछलियों के शरीर में जो ऊपरी त्वचा होती है वो स्लिपरी होती है। These scales protect the fish and also help in easy movement through water.
ये जो स्केल्स हैं वो स्लिपरी हैं, ये मछली को मूवमेंट करने में हेल्प करते हैं। We discussed in chapter 8 that fishes have flat fins and tails that help them to change direction and keep their body balance in water. हमने चैप्टर 8 में डिस्कस किया है कि मछलियों के जो फिन्स होते हैं, मछलियों का जो पंखनुमा स्ट्रक्चर होता है वो चौड़ा होता है, जो कि उन्हें हेल्प करता है पानी में डायरेक्शन चेंज करने में, उनकी दिशा बदलने में, पानी में वो मुड़ सकें आसानी से इसलिए, और पानी में उनका बैलेंस बना रहे इसलिए। Gills present in the fish help them to use oxygen dissolved in water. मछलियों के जो गलफड़े होते हैं जिससे वो सांस लेते हैं, वो उन्हें हेल्प करता है पानी के डिसॉल्व्ड ऑक्सीजन को, पानी में घुले हुए ऑक्सीजन को यूज़ करने में, ताकि वो सांस ले सकें पानी के अंदर। We see that features of fish help it to live inside water and the features of camel help it to survive in the desert. तो हमने देखा कि जो मछलियों की विशेषता है, जो फीचर्स हैं, वो उन्हें मदद करती है पानी में रहने में, और ऊँट की जो विशेषता है वो उसे मदद करता है रेगिस्तान में सर्वाइव करने में। We have taken only two examples from a very wide variety of animals and plants that live on earth. हमने केवल दो एग्जाम्पल लिए हैं, एक फिश और एक एनिमल का, लेकिन धरती पर और भी बहुत सारे एनिमल और प्लांट्स हैं, तो उनका जो फीचर है वो जिस एनवायरनमेंट में रहते हैं उसमें रहने में वो मदद करता है उनकी। In all this variety of organisms we will find that they have certain features that help them live in the surrounding in which they are normally found. तो वही बात कि धरती पर जितने भी ऑर्गेनिजम्स हैं, वो प्लांट्स हों, वो एनिमल्स हों, उनमें कुछ ना कुछ फीचर ऐसा होगा जो कि उन्हें हेल्प करेगा, वो जहाँ रहते हैं, जहाँ वो नॉर्मली पाए जाते हैं, उस सराउंडिंग में उन्हें रहने में हेल्प करेगा। The presence of specific feature और certain habit which enable a plant or an animal to live in its surroundings is called adaptation. कोई ऐसी खूबी, कोई ऐसा फीचर या कोई ऐसी आदत जो कि एक प्लांट या एक एनिमल को किसी खास सराउंडिंग में, किसी खास एनवायरनमेंट में रहने में, एग्जिस्ट करने में मदद करता है, उसे हम adaptation कहते हैं। Different animals are adapted to their surroundings in different ways. अलग अलग तरह के एनिमल्स अलग तरीकों से अपने अपने सराउंडिंग्स में एडाप्टेड हैं। तो एनिमल्स में या प्लांट्स में कुछ ऐसे फीचर्स हैं जो उन्हें उस सराउंडिंग में एडाप्ट कराती हैं, उस सराउंडिंग के अनुकूल बनाती हैं। The surroundings where organism live is called habitat. तो सराउंडिंग्स जहाँ एनिमल्स रहते हैं उसे habitat कहते हैं। यानी कि जिस एनवायरनमेंट में वो ऑर्गेनिज्म रहता है उसे उसका habitat कहेंगे, उस सराउंडिंग को उसका habitat कहेंगे। The organisms depend for their food, water, air, shelter and other needs on their habitat. Organisms जिस सराउंडिंग में रहते हैं, जिस habitat में रहते हैं, वो उसी habitat के ऊपर डिपेंड होते हैं कि उन्हें उस एनवायरनमेंट से, उस सराउंडिंग से उन्हें फूड मिलेगा, खाना मिलेगा, पानी मिलेगा, एयर मिलेगा, घर मिलेगा, शेल्टर मिलेगा, और भी कुछ जो ज़रूरी चीज़ें हैं उन्हें, वो उन्हें उसी सराउंडिंग से मिलेंगी। Let's say example के लिए, अगर शेर जंगल में रहता है तो वो जंगल के ऊपर डिपेंडेंट है, जंगल उसका habitat हुआ, शेर का habitat जंगल हुआ। अब शेर जंगल के ऊपर डिपेंडेंट है कि जंगल से उसे फूड मिलेगा, वाटर मिलेगा, एयर मिलेगा, शेल्टर मिलेगा, रहने को घर मिलेगा। तो ये सब चीज़ें शेर को उसका habitat दिलाएगा जो कि जंगल दिलाएगा। तो ऐसे ही सिमिलरली अब मछली अपने habitat पानी के ऊपर डिपेंडेंट है कि उसे फूड मिलेगा, वाटर मिलेगा, तो ये सारी चीज़ें। Habitat means a dwelling place, a home. Habitat का मतलब रहने वाला जगह, घर। Several kind of plants and animals may share the same habitat. बहुत तरह के प्लांट्स और एनिमल एक तरह का habitat रख सकते हैं, शेयर कर सकते हैं। मतलब बहुत सारे प्लांट्स का या एनिमल्स का जो habitat है वो सेम हो सकता है। जैसे कि अब जंगल शेर का habitat है, शेर जंगल में रहता है, तो ऐसा थोड़ी है कि शेर ही केवल जंगल में रहता है, और भी चीज़ें तो रह सकती है, जैसे चीता भी रह सकता है, भालू भी रह सकता है। तो भालू का भी habitat जंगल ही हुआ, चीते का भी habitat जंगल ही हुआ। तो ये सारे एनिमल्स और जंगल के सारे प्लांट्स मिलकर एक habitat शेयर कर रहे हैं, इन सबों का एक ही habitat है, वो है जंगल। The plants and animals that live on land are said to live in terrestrial habitats. तो वैसे प्लांट्स और एनिमल्स जो कि ज़मीन पे रहते हैं, तो ऐसा कहा जाता है कि वे टेरेस्टेरियल habitat में रहते हैं। तो इसको एक ब्रॉड कैटेगरी में डिफाइन किया गया है कि वो सारे प्लांट्स और एनिमल्स जो ज़मीन पे रहते हैं उन्हें हम कहेंगे कि वो टेरेस्टेरियल habitat में रहते हैं, उनका टेरेस्टेरियल habitat है। टेरेस्टेरियल का मतलब है लौकिक या फिर भूमि पे होना, धरती पे होना, जमीन पे होना। Some example of terrestrial habitats are forest, grassland, deserts, coastal and mountain regions. तो जमीन पर वाले सारे जगह जैसे कि जंगल, ग्रासलैंड घासों का मैदान, डेजर्ट हमारा रेगिस्तान, कोस्टल इलाका वो समुद्र का किनारा जहाँ पे paheli and bujho गए थे वो भी ज़मीन ही है, तो उसे भी टेरेस्टेरियल habitat में काउंट करेंगे।
माउंटेन रीजन जो पहाड़ी इलाका है वो भी ज़मीन से जुड़ा है, तो उसे भी टेरेस्टेरियल habitat में काउंट करेंगे। On the other hand, the habitats of plants and animals that live in water are called aquatic habitats. ऐसे प्लांट्स और ऐसे एनिमल्स जो पानी में रहते हैं उन्हें हम ऐसा कहते हैं कि वो एक्वेटिक habitat में रहते हैं। समथिंग एक्वा का मतलब पानी, तो एक्वेटिक habitat का मतलब पानी वाला habitat. तो पानी में जो भी प्लांट्स और एनिमल्स रहते हैं उनके habitat को हम एक्वेटिक habitat कहते हैं। Ponds, swamps, lakes, rivers and oceans are some example of aquatic habitats. Swamps का मतलब होता है दलदल, पोखर, दलदल। दलदल में भी कुछ, अ, प्लांट्स आपको मिल सकते हैं, जैसे कि कमल कीचड़ में मिलता है, पोखर में हमें मछलियाँ मिल सकती हैं, झील, नदी और समंदर। तो ये सब एक्वेटिक habitat के कुछ एग्जाम्पल हैं। There are large variations in forests, grasslands, deserts, coastal and mountain regions located in different parts of the world. अब जो ग्रासलैंड या जो फॉरेस्ट या कोस्टल रीजन हमें दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में मिलता है, उसमें काफ़ी वेरिएशन है, काफ़ी विविधता है, काफ़ी डिफरेंसेस हैं। This is true for all aquatic habitats as well. और ये जो विविधता वाली बात है, ये जो डिफरेंस वाली बात है, ये एक्वेटिक habitat पे भी लागू होती है कि दुनिया में जो अलग-अलग एक्वेटिक habitat हैं, इंडिया का जो एक्वेटिक habitat है और अमेरिका का जो एक्वेटिक habitat है वो अलग होगा थोड़ा सा, उसमें डिफरेंसेस होंगी। The living things such as plants and animals in the habitat are its biotic component. किसी भी habitat के जो लिविंग थिंग्स हैं, जो जीवित चीज़ें हैं, उसे हम बायोटिक कंपोनेंट कहते हैं उस habitat का। Various non living things such as rocks, soils, air and water in the habitat constitutes its abiotic component. तो बहुत सारी नॉन लिविंग थिंग्स, निर्जीव चीज़ें जो कि एक habitat में पाई जाती हैं, जैसे कि मिट्टी, हवा, पानी, तो ये सब मिला के, नॉन लिविंग थिंग्स मिला के एक habitat के एबायोटिक कंपोनेंट बनाते हैं। तो एक habitat में कुछ बायोटिक कंपोनेंट मिलेगा आपको, कुछ एबायोटिक कंपोनेंट मिलेगा। बायोटिक कंपोनेंट लिविंग थिंग्स वाले, एबायोटिक कंपोनेंट वाले जो हैं वो नॉन लिविंग थिंग्स वाले हैं। Sunlight and heat also form abiotic component of the habitat. जो गर्मी है और जो सूर्य का प्रकाश है, ये भी नॉन लिविंग थिंग्स में आते हैं, तो ये भी एक habitat के एबायोटिक कंपोनेंट्स में काउंट होते हैं, गिने जाते हैं। We know that some plants grow from seeds. हम जानते हैं कि कुछ पौधे बीज से उगते हैं। Let us look at some abiotic factors and their effect on seeds as they grow into young plants. तो बीज से उगने वाले पौधों को एबायोटिक कंपोनेंट ग्रो करने में किस तरह हेल्प करते हैं, आइए उसके बारे में जानें। Recall activity 5 in chapter 1. We Made sprouts from moong and chana seeds. हमने मूंग और चना के बीजों से स्प्राउट निकलवाए थे, उन्हें अंकुरित किया था। When the seed turn into a sprout it germinated. Sprout का मतलब भी अंकुरित होना ही होता है और जर्मिनेटेड भी अंकुरित कोई कहते हैं। तो जब भी बीजों में अंकुरन होता है तो वे अंकुरित हो जाते हैं। This was the beginning of a new plant. तो जब भी एक बीज अंकुरित होता है तो उससे एक नए पेड़ का विकास होने की शुरुआत हो जाती है। फ्रॉम अ सीड, एक बीज से एक पेड़ बनना शुरू होता है जब एक बीज अंकुरित होता है तब। Collect some dry moong seeds. मूंग के कुछ सूखे बीज लें। Keep a small heap of seed aside and soak the rest in water for a day. मूंग के एक छोटे हिस्से को आप एक तरफ रख लें और बचे हुए हिस्से को आप पानी में डुबोएं, पानी में सोक करें। Divide the soaked seeds into 4 parts. अभी-अभी जो आपने मूंग के बीज को पानी में भिगोया है उसके 4 हिस्से करें। Keep one part completely submerged in water for 3 to 4 days. जो 4 पार्ट आपने किया उसमें से एक पार्ट को आप पूरी तरह पानी में डुबोकर रखें 3-4 दिनों के लिए। Do not disturb the dry seeds and those submerged in water. जो सूखे बीज हमने छोड़ दिए थे और जो हमने पानी में डुबो के रखे हैं उन्हें आप 3-4 दिनों तक डिस्टर्ब ना करें। Keep one part of soaked seeds in a sunny room and another in a completely dark region like a cupboard that does not allow light to come in. अभी आपके पास सोक्ड सीड्स के 3 पार्ट बचे हैं, उसमें से एक पार्ट को आप एक सूर्य के प्रकाश वाले रूम में रखें और दूसरे पार्ट को एक पूरी तरह अंधेरे वाले स्थान पे रखें, कोई अलमारी जहाँ पे सूर्य का प्रकाश ना आता हो। Keep the last part in very cold surroundings, say in a refrigerator और विथ आइस अराउंड देम। और जो आखिरी हिस्सा सोक्ड सीड का बचा, भिगोए हुए बीजों का बचा, उसे आप काफ़ी ठंडे एनवायरनमेंट में रखें, जैसे कि कोई रेफ्रिजरेटर जिसके आसपास बर्फ हो। Set these 3 parts to germinate by rinsing them and draining the water every day. तो पानी में डुबोए हुए सीड्स के अलावा जो बाकी के 3 सोक्ड सीड्स के पोर्शंस हैं उन्हें हम रोज़ पानी देंगे और उन्हें हम जर्मिनेट करने में, अंकुरित होने में हेल्प करेंगे। What do you notice after a few days? कुछ दिनों बाद आपने क्या देखा? Do the seeds in all 5 parts germinate equally? क्या इन तीनों सराउंडिंग्स के जो सीड हैं या फिर इन चारों सराउंडिंग्स के जो सीड हैं, क्या वो बराबर तरीके से जर्मिनेट किए, बराबर तरीके से अंकुरित हुए? Do you find slower or no germination in any of these? तो क्या आपने इनमें से किसी में जर्मिनेशन का स्पीड जो है वो स्लो होता देखा? या फिर ऐसा भी हो सकता है कि कोई सीड बिल्कुल ही अंकुरित ना हो, बिल्कुल ही जर्मिनेट ना हो। Do you find that abiotic factors like air, water, light and heat are very important for growth of plants? तो इस एक्टिविटी को करने के बाद आप पाएंगे कि जो सीड का जर्मिनेशन हुआ अलग-अलग जगहों पे, पानी में जो डूबा हुआ था या जो आपने फ्रिज में रखा था या फिर जो आपने डार्क कमरे में रखा था, डार्क कबर्ड में रखा था, वो जर्मिनेट नहीं करेंगे या बहुत कम जर्मिनेट करेंगे। तो इसके ग्रोथ में आप काफ़ी डिफरेंस देखेंगे। इससे हमें ये पता चलता है कि जो इन्वायरमेंट के एबायोटिक फैक्टर्स हैं, जो नॉन लिविंग फैक्टर्स हैं, जैसे कि sunlight, temperature, air, water, light, ये सारी चीज़ें प्लांट के ग्रोथ के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, पौधे के विकास के लिए काफ़ी ज़रूरी हैं। In fact these abiotic factors are important for all living organisms. तो ये जो एबायोटिक फैक्टर्स हैं, हीट, लाइट, वाटर, एयर, ये सभी लिविंग ऑर्गेनिजम्स के लिए, सभी जीवों के लिए ज़रूरी हैं, इंपॉर्टेंट हैं। We find that organisms exist in very cold as well as very hot climates and surroundings. हम काफ़ी गर्म या काफ़ी ठंडे एनवायरनमेंट में भी, सराउंडिंग्स में भी ऑर्गेनिजम्स को, जीवों को पाते हैं। How do they manage to survive? तो अब इतने ठंडे या इतने गर्मी में जो लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं वो कैसे सर्वाइव कर पाते हैं? That is where adaptation comes in. तो यही वो जगह है जहाँ पे adaptation काम में आता है। adaptation का मतलब अनुकूलन। तो काफ़ी ठंडे या काफ़ी गर्म जगह में रहने वाले जीव अपने आप को उस एनवायरनमेंट के अनुकूल बना लेते हैं, उस एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग बना लेते हैं और वो वहाँ पे जी पाते हैं, या फिर उनका शरीर उस एनवायरनमेंट के हिसाब से अनुकूल बना हुआ होता है जो कि उन्हें हेल्प करता है। Adaptation does not take place in short time. Adaptation जो है वो छोटे समय में नहीं होता। Over thousands of years the abiotic factors of a region change. हजारों सालों में एक जगह का जो एबायोटिक फैक्टर्स है, जो नॉन लिविंग फैक्टर्स हैं सराउंडिंग के, वे चेंज करते हैं। Those animals which can not adapt to these changes die out and only the adapted ones survive. तो इन हजारों सालों में जो इन्वायरमेंट में एबायोटिक फैक्टर्स के चेंज आते हैं, सारे ऑर्गेनिजम्स जो उस इन्वायरमेंट में रहा करते थे वो इन चेंजों को, इन बदलाव को, इन चेंजेस को सर्वाइव नहीं कर पाते हैं और वे मर जाते हैं। जैसे कि मान लेते हैं आज जो जंगल है किसी कारण से हजारों सालों में, लेट्स से कोई पहाड़ बन गया, नदी ने काफ़ी कटाव किया, तो इन सब चीज़ों से इन्वायरमेंट फैक्टर्स अगर एक जंगल का बदलेगा तो हो सकता है वहाँ बारिश ना हो, तो वे पौधे जिन्हें पानी चाहिए वे उस जंगल में अब सरवाइव नहीं कर पाएंगे। केवल वही पौधे सरवाइव कर पाएंगे जिन्होंने इस चेंज को, कम पानी वाले चेंज को सह लिया, अडाप्ट कर लिया अपने आप को उस हिसाब से, तो वे जी सकेंगे। Animals adapt to different abiotic factors in different ways. तो जो जानवर हैं वो अलग-अलग एबायोटिक फैक्टर्स से अलग-अलग तरीके में अडाप्ट करते हैं। The result is variety of organisms present in different habitats. तो यही कारण है कि हमें अलग-अलग हैबिटेट्स में अलग-अलग तरह के ऑर्गेनिजम्स मिलते हैं जो कि उस एनवायरनमेंट में, उस habitat में अपने आप को अडाप्ट करके रखे हैं, अपने आप को उस एनवायरनमेंट के अनुकूल बना के रखे हैं। Let us look at some habitats, the abiotic factors of these and the adaptation of animals to these habitats. आइए कुछ हैबिटेट्स को देखें, उनके एबायोटिक फैक्टर्स और उसमें जो एनिमल्स रहते हैं उनके adaptation के बारे में भी देखेंगे।
अभी इस वीडियो को ऑलमोस्ट 35 मिनट्स होने को चले हैं, हम अभी यहीं स्टॉप करेंगे। ये चैप्टर ज़रा बड़ा है और मैंने थोड़ी डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन भी देने की कोशिश की है अकॉर्डिंग टू फीडबैक्स। मुझे उम्मीद है कि आपको पसंद आया होगा। इसके चार पार्ट्स हैं। ये इसका पहला पार्ट था। इसका दूसरा, तीसरा और चौथा पार्ट आपको डिस्क्रिप्शन और आई बटन पे मिल जाएगा, आप उसे ज़रूर चेकआउट करें। और पॉइंट ये है कि अगर आप अपना दो घंटा इन्वेस्ट करेंगे तो आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता हूँ आपसे इसके अगले पार्ट में, तब तक के लिए बाय बाय।